हेलो एब्रिवन में नाम है अकास चौबे और आज हम लोग फेक्टराइजेशन चैप्टर को कंटिन्यू करने वाले हैं ठीक है तो इसके पहले वाले लेक्चेर में हम लोग ने तीन टाइप देख लिया था पहला टाइप किया था कि फेक्टराइजेशन बाइ टेकिंग अब कर चुके है ठीक है बच्चा तो यह थर्ड टाइप में हम लोग ने a square minus b square equals to a plus b into a minus b इस formula को use करके हमने फेक्टराइजेशन सीखा था ठीक है तो next जो टाइप है वो हम लोग आज की लेक्चेर में continue करने वाले हैं ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो हम लोग देखते है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है यह बस हम बता देंगे उसके बाद से हम लोग जल्दी से सम्स देख लेंगे यह बहुत बेसिक सम्स लिखा हुआ जो डाट लिए आप लोग एक बार में कर सकते हैं ठीक है जो बच्चे जानते इस सम को वो अपना करना continue करें ठीक है हम इसका जल्दी से एक बार theory बोल देता है ठीक है यहाँ पर क्या है कि AX स्क्वाइर प्लस माइन करते हैं X स्क्वाइर के कोईफिशियंट से X स्क्वाइर के कोईफिशियंट से C को मल्टिप्लाई करेंगे ठीक है ना तो मेरे को क्या मिलेगा बच्चा यहाँ पर मिल जाएगा हमको AC AC मिल जाएगा कोई दिक्कत नहीं है ठीक है फिर अच्छा जो AC आया है जो मेरा AC आएगा सब्सक्राइब यहां 5 था यहां 2 था तो हम क्या आगया मेरे पास 5 x 2 10 मिल चुका है यह हमको कोई एक नंबर मिलेगा ठीक है अब हम क्या करेंगे कि AC को कितने तरीके से लिख सकते हैं जैसे सब्सक्राइब करिए कि एक हम एक्जामपल लेके चल रहा है यहां पर सब्सक्राइब जैसे यह पहला वाला ही हम एक्जामपल ले ले रहे तो यहां पर देखिए यहां 1 है यहां 12 है तो इस केस में A का वेल्यू है 1 और C का वेल्यू कितना है 12 है तो AC का वेल्यू क्य तो देखिए जो यहां पर AC की जगह पर 12 वेस का हम कैसे लिखसकते है ऐधा 12 टुँ 1 लिख सकते है ठीक है या फिर 4 अंटु 3 लिख सकते है या फिर 6 अंटू 2 लिख सकते है ठीक है इतने तरीके से हम इसको factors दो चीज का multiplication में हम कैसे सकते है 12 को ठीक है तो 12 into 1 या 4 into 3 या 6 into 2 तो यह इस तरीके से हम 12 को लिख सकते हैं अब देखिए अब हमको उस वो factor को select करना होगा इस तीनों में से हम उसको select करेंगे जिसका product 12 वो product तो 12 होगा ही होगा और जिसको हम अगर add या subtract करें तो हमको क्या मिल जाए middle term मिल जाए हमको यहां पर middle term मिल जाए हमको वो factors को select करना है जिसको add या subtract करने से हमको middle term मिल जाए तो देखिए अगर 12 वोर 1 को अगर हम consider करते हैं तो 12 plus 1 करें है 12 minus 1 करें हमको यहाँ पर क्या नहीं मिलने वाल हमको 7 चाहिए ठीक है इस question की साब से हमको 12 से 7 लाना है ठीक है तो 7 कैसे कैसे आ सकता है तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं कि 12 वर 1 से नहीं 12 में plus 1 करें या minus 1 करें कोई फर्क नहीं पड़ता 7 नहीं आएगा अच्छा 6 और 2 में भी तो यह option select नहीं होगा 6 और 2 में 6 plus 2 करेंगे तो 8 हो जाएगा 7 नहीं होगा 6 minus 2 करेंगे तो 4 हो जाएगा इसको भी select नहीं करेंगे लेगिन आप देखें यहाँ पर कि 4 और 3 में 4 into 3 12 भी मिलेगा और 4 plus 3 7 भी मिलेगा ठीक है तो दोनों ही condition satisfy होना चाहिए मतलब कि आपको ऐसा दो number select करना है such that हम यहाँ पर लिखरें आपको ऐसा दो number select करना है सबोसकर यह x और y आपको ऐसा दो number select करना है such that कि यह उसको multiply करें तो ac मिले और उसको x को हम add या subtract करें तो हमको क्या मिल जाए b मिल जाए ठीक है हमको यह चीज ध्यान रखना है ठीक है य यह दोनों ही condition fulfill होना चाहिए याद रखेगा यह दोनों ही condition ठीक है हम दोनों जो number मिला है उसको add करके या subtract करके या पहले वाले से दूसरे वाले को subtract करें या जो भी चीज करें यह combination x plus y plus x plus y minus x minus y plus x minus y minus इस तरीके से हमको b लेके आना है ठीक है ना चलिए तो हम क्या कर रहें वच्चा कि 12 से हमको 7 लाना है और 12 से हमको क्या पतर चला कि 4 into 3 select किये तो हमको दिख रहा है कि 4 plus 3 7 होगा तो बस मेरा काम क्या है कि splitting the middle term हम को क्या करना है split करना मिडल टर्म को तो हमें आसानी से यहाँ प X 7 को म लिख सकते हैं नो 4 4 प्लस 3 लिख दी हैं अब ये क्या होगा कि X square प्लस 4X प्लस 3X plus 12 अब पहले दो टर्म में common ले लेंगे इधर common ले लेंगे ठीक है तो पहले वाले में अगर X common लेंगे तो बचेगा X plus 4 फिर 3 common लेंगे बचेगा X plus 4 फिर X plus 4 common लेंगे क्या बचेगा x plus 3 कोई भी दिकत नहीं है ठीक है तो यह मेरा answer हो गया factorize हो गया चलिए अब next sum से थोड़ा सा speed में काम करेंगे हम लोग देखिए तो हमको क्या चाहिए बचा 28 into 1 तो 28 हमको मिल गया कि अब 28 है तो 28 को कितने तरगे से लिख सकता है बहुत तरीका 28 into 1 हो सकता है 14 into 2 हो सकता है 7 into 4 हो सकता है ठीक है न तो यह सारा तरीका लेकिन हमको 11 चाहिए तो 11 कैसे मिलेगा 11 हमको दिखराए कि 7 4 जा 28 होगा और 7 plus 4 क्या होगा 11 होगा तो चलिए यहां पर minus sign नहीं याद रखिएगा इस चीज़ को तो देखें यहां पर क्या होगा कि x square यहां पर यहां minus 11 कम क्या लिख दिए हैं एक बार हम और लिखके दिखा रहे हैं कि 7 plus 4 11 कम लिख दिए 7 plus 4 plus 28 ठीक है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं कि x square minus अच्छे यहां पर x होगा यहां पर x होगा ठीक है यहां पर x होगा ठीक है ना चलिए तो x square minus 7x minus 4x plus 28 कोई दिखकत नहीं x square minus 7x minus 4x minus sign था दोनों का sign चेंज हुआ आप हर बार यहां पर आ करके एक बार चेक कर लिजीगा कि क्या इन दोनों को solve करके हमको middle term मिल रहा है तो minus 7x minus 4x दोनों same sign का है add करके minus 11x ही आएगा ठीक है अब चलिए यहां पर x common लेंगे तो x minus 7 minus 4 common लेंगे तो x minus 7 तो यह हो जाएगा कि x minus 7 into x minus 4 यह मेरा हो जाएगा answer ठीक है कोई दिखत नहीं है ठीक है चलिए next देखते हैं अब इसको अब हम लोग बहुत असानी से ज़्यादे लिखते जाएंगे कि 40 से 3 लाना है ठीक है 40 से 3 कैसे आएगा 85 जो 40 और 8 minus 5 3 होगा तो द सुचिए ठीक है बैक लिए आपको यह step को सुचना है ठीक है तो minus 8x plus 5x और यहाँ पर है minus 40 देखे इस दोर को solve करके हमको क्या मिलने वाला minus 3 मिलने वाला है ठीक है कोई दिकत नहीं है चलिए फिर x common लेंगे पहला दो term में तो क्या होगा x minus 8 plus 5 common लेंगे तो x minus 8 फिर x minus 8 common ल सकते अगर xy को अगर आप सबसकर यह m ले लिए तो यह क्या हो जागा m square plus 13m minus 300 या फिर आप directly भी कर सकते हैं ठीक है तो देखे हो चाहिए यहाँ पर 300 से 13 लाना तो देखे बहुत सारा option निकलेगा 13 to 10 करेंगे 15 into 20 करेंगे 25 into 12 करेंगे या फिर इसी तरीक से आपको बहुत स जाएगा 300 हो जाएगा ठीक है 25 into 10 करेंगे तो 250 फिर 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 ठीक है 300 तो हमको दिख रहा है कि 25 में से अगर 12 को सब्ट्रेक्ट करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा middle term मिल जाएगा तो देखे इसको कैसे लिखने वाले हैं कि x square y square एक directly लिख सकता है ना directly लिखते है ठी middle term का plus sign है तो बड़े वाले को plus sign दे दीजिए तो plus 25xy इसमें से subtract कर दीजिए 12xy minus 300 ठीक है बस ही हो गया चलिए अब इसको पहले दो टर्म में क्या common जाएगा अच्छा है यहां पे पहले दो टर्म में अगर हम xy common ले ले तो मेरे पास क्या बचेगा कि xy plus 25 यहां minus 12 common लेंग यह हो जाएगा answer कोई भी दिक्कत नहीं है चलिए next sum देखते हैं तो अगर ऐसे समय होना confused नहीं हो next square उधर है तो आप इसको कुछ नहीं समझ मेरे तो आप minus common ले लिजिए अगर आपको अधिक दिक्कत और अगर minus common ले लिए तो यह क्या हो जाएगा कि x square plus 3x minus 20 at last में आप minus क इसी भी bracket में multiply कर दीजेगा यह आपके उपर है यह बीना minus लिए भी आप कर सकते थे तो अब दिख रहा है कि यहाँ पर क्या हो जाएगा 28 है तो 7 4 जा 28 तो 7 minus 4 3 होगा तो कैसे लिखेंगे minus of यहाँ पर क्या होगा x square minus sorry plus 7x minus 4x minus 28 ठीक है तो यह क्या दे देगा हमको यह हमको 7 तो यह मेरेको आंसर क्या देदेगा बच्चा यहाँ पर मेरेको आंसर मिल जाएगा clear नहीं आ रहा है blood हो गया हाँ तो यहाँ पर आंसर क्या बच्चा यहाँ पर फिर हम क्या ले लेंगे कि x plus 7 common ले लेंगे तो क्या बचेगा x minus 4 लेकिन देखिए यहाँ पर एक minus sign है ठीक है यहाँ पर minus sign है तो आप minus sign यह भी आप सही है यह भी आप answer लिख सकते हैं यह फिर आप इसी को आप लिख सकते हैं कि x plus 7 और यह minus को अगर इधर multiply कर देंगे तो 4 minus x हो जाएगा यह answer हो जाएगा कोई देखत यह minus sign हट गया minus को आप अंदर भेज़ दीजिए ठीक है अब देखिए इसी को हम फिर अगर बोल रहे है कि अगर मांग लिए आपको नहीं convert करना है तो minus x square minus 3x plus 28 है तो आप क्या देख रहे हैं कि 28 से फिर से वही काम होगा न कि minus x square इस बार क्या लिखेंगे कि minus 7x plus 4x क्यों क्योंकि हमको minus 3x चाहिए end result ठीक है तो minus 7x plus 4x करेंगे कोई दिक्कत नहीं है फिर यहाँ पे अच्छा यह plus 28 लिखना भूल गए तो यहाँ पे हो जाएगा plus 28 चलिए plus 28 होगा तो पहले दोनों में देखी क्या common ले लेंगे पहले हम ले लेंगे minus x common ले लेंगे तो बचेगा x plus 7 और यहाँ पे plus 4 common ले लेंगे तो बचेगा x plus 7 अब देखे आपका end result यहाँ पे क्या जाएगा कि x plus 7 common लेने के बाद क्या बचा कि minus x plus 4 या फिर आप इसको ऐसे लिख लीजिए x plus 7 x plus 7 और उसके साथ क्या है कि 4 minus x जो कि यहाँ का अंसर था यह answer और यह answer देखिए same है ठीक है same है दोनो ठीक है तो अभी बहुत basic चीज़ देख रहा है हम लोग ठीक है ना चलिए last वालस हम एक बाद देख लेते हैं जल्दी से क्या होचा है यहाँ पर कि x plus 1 whole square plus 5 of x plus 1 minus 14 तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि x plus 1 यहाँ भी x plus 1 यहाँ भी है तो आप लेट लेट लिजे let x plus 1 equals 2 suppose करिए m तो यह क्या होगा कि m square plus 5m minus 14 तो 7 2 7 2 जा 14 7 minus 2 5 होगा तो यहाँ भी क्या लिखें कि x square m square plus 7m minus 2m ठीक है क्योंकि plus 5m चाहिए minus 14 तो m commonly है तो m plus 7 minus 2 commonly है m plus 7 तो यहाँ पे क्या हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा बच्चा कि m plus 7 अगर हम common ले ले m plus 7 common ले ले तो क्या बचेगा m minus 2 ठीक है कोई भी problem नहीं है ठीक है अच्छा अब end result जो आपको लिखना है वहाँ पर तो m नहीं था m तो हम लिए थे तो यहाँ पे क्या लिखेंगे into x minus 1 यह हो जाएगा answer ठीक है कोई भी problem नहीं है यहाँ तक ठीक है basic sums था अभी हम लोग यह 6 sum देखें चलिए next आगे करते हैं हम लोग चलिए यह question आप लोग को यह answer बताए यह जल्दी से हमको end result हम भी करते हैं साथ में क्या 6 into 3a minus 2b whole square minus 15 into 3a minus 2b minus 9 तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पर भी 3a minus 2b है और यहाँ पर भी 3a minus 2b है तो पहला काम क्या करेंगे 3a minus 2b equals to m तो क्या हो जाएगा 6m square minus 15m minus 9 ठीक है कोई दिक्कत नहीं है तो 9 6 या 54 54 से हमको क्या चाहिए बच्चा 54 से चाहिए 15 तो क्या होगा वही 9 और 6 ही ले लेंगे तो यह क्या होजाएगा 6m square minus 9m minus 6m minus 9 ठीक है देके 9 6 या 54 भी हो जाएगा और यह 54 तो है यह यही दो नंबर से इसको factorize हो जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर क्या common लेंगे कि 3m अगर common लें तो क्या बचेगा 2m minus 3 यहाँ पर minus 3 common लें तो क्या हो जाएगा अच्छा है एक second तो यहाँ बच रहा है 2m plus 3 लेकिन यह और यह same नहीं हुआ तो यह दोनों same नहीं हुआ अच्छा तो इसका और कोई अपरोच देखा जाए देखिए तो अगर यहाँ पर लिखा हुआ है 6 तो अच्छा है इस बार सपोज करें सेम यहाँ से हम देख रहें कि अगर m मान लिया है तो क्या हो जाएगा कि 6m square minus 15m minus 9 तो दूसरा अपरोच अगर देखा जाए कि कैसे solve करें तो बचे एक चीज़ दिख रहा है कि इस तीनों में क्या 3 common है अगर 3 common लेंगे तो क्या बचेगा 2m square minus 5m minus 3 सही है तो अभी के 3 तो है साथ में यह क्या हो जाएगा 3 to 6 6 से 5 कैसे ला सकते है कि 2m square minus 6m plus m minus 3 कोई दिक्कत है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है ना 3 common ले लिए तो यह क्या बचेगा 3 common लेने के बाद यहां बचा 2m square minus 5m minus 3 अब 3 to 6 तो होता है ठीक है अब 6m को क्या लाना है 5 लाना है तो 6 से 5 कैसे है आगा 6 minus 1 6 into 1 6 भी होगा 6 minus 1 5 होगा चलिए तो minus 6m plus m क्या होगा minus 5m तो 3 into इस पहले 2 में हम क्या common लेंगे 2m common लेंगे तो क्या बचेगा m minus 3 यहां plus 1 common लेंगे तो बचेगा m minus 3 कोई दिक्कत नहीं है चलिए तो यह 3 आया और यहां से हम क्या common ले सकते हैं m minus 3 common ले सकते हैं तो यहां बचेगा 2m plus 1 ठीक है अच्छा तो यह मेरा पास answer क्या होगा है कि 3 into m minus 3 into 2m plus 1 ठीक है तो यह factorize हो चुका है यह हो जाएगा answer अच्छा लेकिन अभी तो हम m का value नहीं put कि m का value अगर put करें तो क्या हो जाएगा कि 3 into m minus 3 तो m किसको लिये थे 3a minus 2b को तो 3a minus 2b minus 3 और फिर क्या हो जाएगा इसके साथ है 2m plus 1 तो 2 into m करेंगे तो क्या हो जाएगा कि 6a minus 4b plus 1 तो यह आपका हो जाएगा overall answer ठीक है यह हो जाएगा answer कोई दिकत नहीं है न बच्छा तो एक चीज हम यहाँ पर जल्दी से बोल दे रहा है बस कि देखिए यहाँ पर क्या situation है रहा है जो हम लोग सामने कि कभी ऐसा अगर हो रहा है तो सोचिए कि सपोस करें कि यह लिखा हुआ है कि x square minus 5m plus 6 अगर सपोस करें यह लिखा हुआ है x square minus sorry m square यहाँ पर x square minus 5x plus 6 लिखा हुआ है x square minus 5x plus 6 लिखा हुआ है को दिकत नहीं है देखिए इसको हम दो तरीके से वेक्टराइज कर सकता है एक तो क्या होगा देखिए 6 into 1 है तो 6 into 1 6 हो गया एक रहा हम 3 into 2 6 भी बोल सकते है 3 plus 2 5 भी बोल सकते है इसको हम लिख सकते हैं कि x square minus 3m minus फिरा मैं हम लिख रहे हैं यहाँ पर क्या होगा x होगा x square minus 3x minus 2x plus 6 एक हम इस तरीके से लिख सकते हैं तो क्या होगा x square minus 3x minus 2x plus 6 दिख रहा है ना आप लोग को कोई रिकत नहीं है अच्छा दूसरा तरीका हम क्या लिख सकते हैं कि 6 तो है 6 से 5 लाना 6 minus 1 कर देंगे तो x square minus यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं 6x plus x plus 6 ठीक है ऐसे लिख सकते हैं कि minus 6x plus x क्या होगा minus 5x ही आएगा यह इसमें और इसमें कोई दिकत नहीं है और minus 3x minus 2x भी क्या आएगा minus 5x आएगा लेंगि देखिए इसमें से कोई एक ही कोँ फैक्टराइज कर पाएगा जैसे इसमें क्या होगा कि x common लेंगे तो क्या बचाएगा x minus 3 यहाँ पर क्या common लेंगे minus 2 यहाँ पर हम minus 2 common लेंगे ठीक है कि यहाँ पर यह common नहीं हो रहा है तो कई बार आपको ऐसा situation देखने मिल सकता है जहाँ पर क्या हो रहा है कि जो constant को अगर आप x square के coefficient से multiply करने के बाद आप middle term factorization करेंगे तो हो सकता है कि आगे जा करके आपको दिक्कत हो जाए ठीक है मतलब कि common नहीं के बाद यह जो चीज बचे ठीक है यह same नहीं बचे ऐसा situation आ सकता है तो इस समय आपको क्या सोचना है कि अच्छा कोई दूसरा तरीका देखते है क्या पूरे में कुछ common है या फिर दूसरा चीज क्या है कि क्या और कोई दो factor है सब्ट्रेक्ट करके वो चीज आ जाएगा middle term आ जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आपको सोचना है ठीक है चले next sum देखते है चले बचे आप यह question आपको solve करना है क्या लिखा हुआ है कि 4 a to the power of 8 minus 25 a to the power 4 a to the power x to the power 4 plus 6 x to the power of 8 ठीक है यहाँ minus यहाँ plus है 25 लाना तो एक ही तरीका 24 into 1 24 और 24 प्लस 1 25 अम यहाँ पिका लिख सकते हैं कि 4 a to the power of 8 तो middle term को बस ऐसे लिखना है कि 25 आ जाए 24 और 1 के मदद से तो क्यासे लिखेंगे minus 24 a to the power 4 x to the power 4 minus a to the power 4 x to the power 4 plus 6 x to the power 8 ठीक है कोई भी दिकत नहीं है ना कोई भी दिकत नहीं है आप लोगे सामने ठीक है चलिए तो दिख रहा है ना कि यह like terms है यह like terms है ना यहाँ पर देखिए यहाँ पर a to the power 4 x to the power 4 है यहाँ पर भी a to the power 4 x to the power 4 है ठीक है तो देखिए यह अगर minus 24 इसको x पकड़ लेता है तो minus 24 x minus x क्या होगा minus 25 x कोई भी दिकत नहीं है चलिए तो इन दोनों में क्या common जाएगा बच्चा 4 a to the power 4 common लेंगे तो क्या बच्चेगा कि a to the power 4 minus 6 x to the power 4 चलिए इसमें क्या common लेंगे minus x to the power 4 लेंगे तो क्या बच्चेगा a to the power 4 minus 6 x to the power 4 कोई दिक्कत नहीं है ठीक है ना चलिए तो next क्या होगा कि अगर हम a to the power 4 minus 6 x to the power 4 को common ले लेते हैं तो मेरे पास क्या बचने वाला है कि 4 a to the power 4 minus x to the power 4 सही है अब दिखिए बच्चा क्या इसके बाद से आप फिर से हम बोल रहे हैं कि यह बूक आप लोग के बूक में यह चीज़ अलाओड नहीं है फिर से हम यह आप लोग को एक बार याद दिलाते हैं कि जब ऐसे सिचुशन इसको हम लिख सकते हैं कि a square का holy square minus root 6 x square का holy square तो यह कम नहीं करिएगा यह चीज़ नहीं करिएगा इसको ऐसे ही छोड़ देना है a to the power 4 minus 6 x to the power 4 ठीक है अब दीखे इसमें लेकिन हम लिख सकते हैं कि 2a square का holy square minus x square का holy square इसमें हम पूरा लिख सकते हैं तή ना कोई हुजाएगा 2a square plus x square और 2a square minus x square ठीक है कोई दिखकत नहीं है 2a square plus x square 2a square minus x square ठीक है ना कोई भी problem नहीं है अब फिर देखिए फिर हम इसको factorize नहीं करने जाएंगे क्योंकि यह root 2a का whole square होगा minus x का whole square होगा ठीक है तो यहाँ पर हम इसको छोड़ देंगे हम बोल देंगे कि यही answer है ठीक है कोई भी problem नहीं है चलो जल्दी से हम लोग यह कुछ questions को देख लेते हैं त कोई भी दिकोत नहीं है ठीक है चलीए तो यहाँ पर हम क्या common ले यहाँ पर आपको दिख रहा है कि यहां पर अगर हम X common ले ले तो क्या बचएगा x-a बचेगा ठीक है असur फिर से वैसे एक तरीका है सोचने का कि आप यहांपर क्या common ले लीजिए कि अगर And, •X aan यह ब a प्लस a by a ठीक है 1 को हम क्या लिख सकते है a by a कोई भी problem नहीं है फिर x को common लेंगे तो क्या बचेगा x into x minus a और minus यहाँ पर आप common क्या ले लिजिए 1 by a 1 by a minus 1 by a common लेंगे तो यहाँ से x बचेगा क्योंकि minus common लेंगे तो क्या बचेगा minus a दिख रहा है ना कोई problem नहीं है तो यह answer क्या हो जाएगा कि x minus a into x minus 1 by a ठीक है कोई दिखत नहीं है चलिए इस sum को देखते हैं दिखे बचे यहाँ पर यह constant है और यहाँ पर x square coefficient क्या है 1 है तो पहला काम मेरा क्या होता है कि constant को x square coefficient से multiply करना फिर उसको add या subtract करके middle term को लिखना ठीक है तो यह दिखे यह जो मेरा constant यह पहले से factorized है मतलब 3 minus a into 2 plus a का product है तो क्या दिखे कि क्या इसको हम कुछ भी add या subtract करके हम 5 ला सकते हैं तो आपको दिख रहा है बहुत आसानी से कि अगर सिर्फ हम इसको add कर दें तो देखे ए और minus से कड जाएगा मतलब simply हम इसको ऐसे लिख सकते हैं इसको हम क्या लिख सकते हैं बच्चा हम यहां लिख दे रहे पहले कि x square plus 5 के जगा पर हम क्या लिख देंगे कि 3 minus a plus 2 plus a 5 के जगा हम यह लिख दिये इसके factors के term में ही लिख हैं देखिए धियान से plus 3 minus a into 2 plus a कोई भी दिक्कत नहीं है 3 minus a into 2 plus a अब देख बचाए यहां पर हम क्या कर सकते हैं क्या लिख सकते हैं इसको इसको हम लिख सकते हैं यह एक bracket था और यह एक bracket था यह लिख रहा है कि a और a cut करके क्या मिल जाएगा हमको 5 मिल जाएगा तो middle term को हम स्प्लिट की हैं उसके factors के addition या subtraction में ठीक है चल देखिए तो यहां से क्या आएगा कि x square plus अगर अच्छा यहां पर x था ना 5 अगर हम इन दोनों में देखिए क्या common लेंगे x common लेंगे तो बचेगा x plus 3 minus a plus इन दोनों में हम क्या common ले ले कि 2 minus a अगर हम common ले ले तो देखिए 2 minus a common लेने से यहां से बचेगा x और यहां पर क्या बचेगा 2 minus a नहीं था 2 plus a था 2 plus a था यहां पर हम कहां गलती लिखे हैं यहां गलती लिखे हैं ठीक है 2 प्लस ए होगा ठीक है तो 2 प्लस ए अगर common ले ले तो क्या मिलने वाला है यहां से x बचेगा और यहां से क्या बचेगा plus 3 minus a तो दिख रहा है कि यह दोनों सेम हो चुका है तो हम क्या common ले लेंगे कि x plus 3 minus है अगर हम common ले ले तो बच्छे कि x plus 2 plus a ठीक है ये हो जाएगा मेरा answer ठीक है कोई problem नहीं है चलिए next ये वाला sum देख लेते हैं हम लोग जल्दी से इसमें क्या बच्छे कि x square minus 2a plus 1 तो इस बार देखिए कि मेरे पास जो constant है वो ये है x square coefficient 1 है और इन दोनों के product से हमको middle term को लाना है ठीक है तो a into a plus 1 से 2a plus 1 आ सकता है simply add करने से ये भी बहुत असान साम है कि x square minus अब हम 2a plus 1 को क्या लिख सकते हैं हम लिख सकते हैं कि a plus 1 plus a into x plus a into a plus 1 ठीक है इसके factors के term में हम लिख दिया है ठीक है बच्छा तो अब देखिए मतलब simply हम इसको ये और इसको add कर दिया है तो x square minus ये क्या होगा कि a plus 1 into x ठीक है a plus 1 into x plus ax plus a into a plus 1 ठीक है बच्छा कोई भी दिक्कत नहीं है अब देखिए इसको बहुत असानी से अब हमको दिख रहा है इन दोन में क्या common लेंगे x common लेंगे तो बच्छेगा x minus a minus 1 हो जाएगा क्योंकि आगे minus है ध्यान दीजिए इस चीज़ का ठीक है आगे minus sign है तो a minus 1 हो जाएगा सही है न चलिए अब यहाँ पर हम क्या common लेंग ठीक है न यहाँ पर यह minus sign होगा यह minus sign होगा ठीक है यहाँ पर यह minus sign होगा चलिए अब next इन दोन में हम क्या common लेने वाले है बच्छा minus a common लेने वाले है अगर minus a common लेंगे तो यहाँ से simply x बच जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा plus है तो हो जाएगा minus और minus होने की चल यह मेरा होजाए एक answer, ठीक है, कोई भी problem नहीं है, चले next sum देखते हैं, चले बच्छा अब यह sum आप लोग करके दिखाए खुद से, x square minus 2x minus of a square plus 4a plus 3, ठीक है, यह बच्छा तो इस sum को हम कैसे करने वाले हैं, simply देखिए हमको फिर से क्या लाना है, x coefficient क्या है, 2 लाना है इससे तो दीख रहा है कि इससे directly add minus, add separate क्या करेंगे, तो पहले इसको भी factorize करेंगे, ठीक है ना, numbers में तो हमको directly factors मिल जाता है, l से हम लेकर करके हम निकाल सकते हैं, कैसे भी कर लेते हैं, लेकिन यह अगर एक algebraic expression है, तो पहले हम इसको factorize करेंगे, फिर जो उसका factors आएगा, उसके help से middle term को लाएंगे, ठीक है, यहाँ पर क्या करेंगे, कि x square minus 2x minus, अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, बच्चा, देखिए, इसको लिख सकते हैं, कि a plus 3 into a plus 1, क्यों, a square plus a plus 3a plus 3, ठीक है, इसको हम यह लिख सकते हैं, अगर आपको देखना है, कैसे लिखना है, तो इसको क्या बचेगा, कि a plus 3 plus 1 common लेंगे, तो a plus 3, अब यह हमको क्या देदेगा, कि a plus 3 into a plus 1, ठीक है, तो इसको हम directly लिख दिए, कि अच्छा, यह चीज आगे, अच्छा, उसके बाद से हमको क्या दिख रहा है, कि a plus 3, a plus 1 से 2x का 2 कैसे आएगा, 2 लाना है, ठीक है, middle term, तो x square minus, अब इस 2 के जगा पर हम क्या लिखेंगे, बच्छा, इन दोनों को, हम क्या करना पड़ेगा, हमको, subtract, जैसे देखिए, कि a plus 3 minus a plus 1 करेंगे, इस 2 के जगा पर हम यह लिख रहा है, ठीक है, फिर यहाँ पर बचेगा, a plus 3 into a plus 1, देखिए, हम side में करके दिखा दे रहा है, यहाँ कि आप देख लिखेंगे, यहाँ पर क्या है, कि a plus 3 minus a plus 1 करेंगे, तो क्या बचेगा, कि a plus 3 minus a minus 1, यह और a कड़ियागा, 3 minus 1 मेरे पास 2 बचेगा, तो इस 2 के जगा पर हम यह लिखेंगे, यह minus यह, ठीक है, आगे minus सायन ध्यान रखेगा, ठीक है, तो देखिए, अब यह क प्लस, a plus 1 into x minus a plus 3 into a plus 1, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है बच्चा, अब देखिए, इसमें हम क्या करेंगे, कि अगर x कॉमन ली है, तो क्या बचेगा, कि x minus minus है, तो minus a minus 3, प्लस, यहाँ पर अगर हम a plus 1 कॉमन लेंगे, क्या बचेगा, x minus sign है, तो फिर से minus a minus 3, ठीक है, कोई भी दिकर नहीं है, अच्छा, last answer हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं, कि इसका answer क्या आजाएगा, overall यहाँ पर answer क्या आएगा, बच्चा, कि x minus a minus 3, अगर हम कॉमन ले ले, तो बचेगा, x plus a plus 1, यह हो जाएगा, मेरा overall answer, ठीक है, कोई problem नहीं है, अच्छे समझ म हम के इस type के एक बार मिले लिए, जहाँ पर आपको जो constant होगा, वो इस तरीके से दिया रहेगा, तो एक directly add करने पर मिल जा रहा हम काम, एक बार हमको factorize करके idea subtract करना पड़ेगा, ठीक है, यह दो type इस पर आएगा, ठीक हो, चलिए next sum देखते है, चलिए जल्दी से इसका answer बत तो हमको दिख रहा है कि 13x common है, 13x a common है, 13x अगर हम common ले ले बच्चा, तो क्या बचेगा, दिखिए x square minus 2ax minus 13 into 1, 5a square, यह बचेगा, कोई दिकत नहीं है, चलिए, तो 13x common लेने पर, अच्छा, इसको फिर हम क्या लिखेंगा बच्चा, अब हमको दिखिए 15, से हमको क्या चा यह तो 15 into 2 कैसा हैगा, 5 into 3, 15, 5 minus 3, 2 मिल जाएगा, तो x square minus 5ax plus 3ax minus 15a square, चलिए, तो यह क्या जाएगा, 13x, यहाँ पर हम क्या common ले सकते, x common लेंगे, तो x minus 5a, plus 3a common लेंगे, तो x minus 5a, सही है न, तो 13x, x minus 5a, और x plus 3a, यह हो जाएगा आपका answer, सबका answer आगया होगा, next sum देखते हैं, next sum यह दिखिए, बच्चा क्या है, कि x square minus 3x का holy square, minus 38, into x square minus 3x, minus 80, ठीक है, तो देखिए, आप x square minus 3x, x square minus 3x, है, तो let x square minus 3x equals 2, m, तो यह क्या हो जाएगा, कि m square minus 38m, minus 80, हम गों क्या पता है, कि 40 into 2 क्या होगा, 80, और 40 minus 2, 38, तो m square minus 40m, plus 2m, minus 80, तो क्या हो जाएगा, m common लेंगे, तो m minus 40, plus 2 common लेंगे, m minus 40, तो क्या होगा, m minus 40 into m plus 2, अब m के जगा, अगर value put करेंगे, तो क्या होगा, x square minus 3x, minus 40, 40, और x square minus 3x, plus 2, ठीक है, अब आप लोग जब भी situation ने पहुँचेगा, तो एक बाद चेक कर लिजीए, क्या यह further factorize होगा, 40 है, तो 8 into 5, 8 minus 5 करेंगे, तो 3 मिल जाएगा, यह further factorize होगा, ठीक है, कोई भी problem नहीं है, अच्छा, और देखिए, क्या यह भी factorize होगा, हाँ, यह भी factorize होगा, क्यों भी 2 से 3 easily आ सकता है, समझ महा रहा है न, हम क्या बोल रहे है, जब ही आपको शिलेट करिएगा, तो value put करने के बाद आपको यह चीक कर लेना, कि क्या यह further factorize होगा, कि नहीं होगा, तो देखिए, इसको हम further factorize करके, क्या लिख सकते हैं, कि यहाँ पर होगा, x minus 8, x minus 8 और minus 40 है, तो x plus 5, ठीक है, देखिए, यहाँ पर minus 3x ही बज़ेगा, क्योंकि minus 8x plus 5x आएगा, अच्छा, यहाँ पर क्या होगा, प्लस है, तो x minus 1, x minus 2, क्यों, क्योंकि minus x आएगा, x minus 1, x minus 2, minus x आएगा, minus 2x आएगा, minus 3x, minus 1, plus, minus 1, और minus 2 multiply होगा, plus 2, ठीक है, तो यह मेरा actual answer होगा, ठीक है, चार factors की term में, यह हो जाएगा, मेरा answer, अगर आप यहाँ तक करके छोड़ रहे हैं, तो half marks मेलेगा, या अगर teacher को मन नहीं हुआ, तो कुछ भी marks नहीं दे सकता है, ठीक है, चलिए next sum देखते हैं इसी के उपर, अब देखें बच्छा, यह एक sum में क्या है, x plus 1 into x plus 2 into x plus 3 into x plus 4 minus 3 है, ठीक है, तो इस समय आप हमेशा याद रखिए का आपको select कैसे करना, देखें, इसमें क्या करना कि आपको दो-दो को करके multiply करना, आप दो ऐसे select करना है, कि जो भी उसका constant term है, उसका addition, with sign, उसका addition क्या है, same है, उस दो term को select आना है, 4 है तो दो-दो का pair बनाना है, तो 2 का pair की हिसाब से बनाएंगे, इस तरीके से कि sum करने पर constant का क्या है, same है, देखें, अगर 1 प्लस 2, इन दोनों को साथ मिलेंगे, तो 1 प्लस 2, 3 आएगा, इन दोनों को साथ मिलेंगे, तो 4 प्लस 3, 7 आएगा, नहीं, equal नहीं हुआ, अगर 1, 3 को ले, 2, 4 को ले, तो ये 1 x प्लस 2, इन टो x प्लस 3, इसको आप एक साथ ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, अब इसके बाद से आपका काम क्या है, कि इसको अगर multiply करेंगे, तो देखेंगा, x square प्लस 5x, प्लस 4, और ये क्या हैगा, x square प्लस 5x, प्लस 6, माइनस 3, कोई भी problem है, x square प्लस 5x, प्लस 4, ठीक है न, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर हो जाएगा, प्लस, और यहाँ पर भी प्लस, चलिए, अब दिक्कत नहीं है, अगर दोनों में x square प्लस 5x है, तो हम क्या ले लेंगे, let x square प्लस 5x इक्वल्स 2m, और देखें बच्चा, अगर आप अच्छे से सोचेंगे, कि य उनलों का, जो constant है, उसका sum equal है, ठीक है, तो उसका reason यही था, कि आगे चल करके, हमको कुछ common मिल जाए, दोनों ही में, multiply करने के बाद, तो x square प्लस 5x स्कार अगर m ले ले ली, तो क्या होगा, m plus 4, into m plus 6, minus 3, तो क्या हैगा, m square plus 10m, क्या जाएगा, plus 24, minus 3, सही है, तो m square plus 10m, कि m plus 21, तो m common लेंगे, तो क्या बचेगा, कि m plus 7, plus 3 common लेंगे, m plus 7, m plus 7 common लेंगे, क्या बचेगा, m plus 3, अब m के जगा value put करना है, तो x square plus 5x, plus 3, plus 7, sorry, अच्छा, दूसरा क्या आएगा, m के जगा put करना है, x square plus 5x, तो x square plus 5x, plus 3, तो नहीं हम 3 से आप दिख रहे हैं, आप आप लोगको, कि नहीं हम 7 से क्या लाप आएंगे, 5 लाप आएंगे, और नहीं 3 से 5 लाप आएंगे, ठीक है, क्योंकि यह prime number से 7 plus 1, 7 minus 1 में 5 नहीं आएगा, 3 plus 1, 3 minus 1 में भी 5 नहीं आएगा, तो यही मेरा answer हो जाएगा, ठीक है, answer मेरा यहीं रहा जाएगा, कि x square plus 5x, plus 7, और x square plus 5x, plus 3, ठीक है, कोई दिकत नहीं है, मेरे खाल समझ में आ गया है, आप लोगको कैसे करना है, ठीक है, तो अच्छा अभी यह सारा types हम लोग किया है, और कुछ questions हम लोग देखेंगे, आगे के lectures में, ठीक है न, चलिए, thank you very much,